असलामुलीकुंट फ्रेंट्स, वेलकम्टो मैं चैनल आज कहा अमारा टॉपिक है फ्लॉपीन टू ब्लॉकेज। आज इस वीडियो में हम आपसे फिलोपीन ट्यू ब्लॉकेज को डिसकस करेंगे किस तरह से हम कैस्टर ओइल मसाज के जरीए घर पेटे फिलोपीन ट्यू ब्लॉकेज को सही कर सकते हैं अगर आप हमारे चैनल पर अडियू है तो पहले चैनल सब्सक्राइब करें बल आइकन प्रेस करें ताकि इस तरह कि जो वीडियो से हम बनाते हैं आपको मिल सके आप अपने टॉपिक के जाने बढ़ते हैं फैलोपीन ट्यू ब्लॉकेज फैलोपीन ट्यूप्स को पहले समझ लें फैलोपीन ट्यूप्स जैसा आपको सस्वीर में नजार आ रहा है दोनों ओवरीज के दर्मियान दो फाइन ट्यूप्स हैं ओवरीज और यूट्रस के दर्मियान या पको सस्वीर में नजार रहा है फैलोपीन ट्यूप्स ब्लॉक एग से मिलने नहीं देती जिसकी होजे से आपको pregnancy नहीं होती 40% हमारे हाँ ये problem है कि block of falocanth hip की होजे से हमें pregnancy नहीं होती, inferdility हो जाती है इसके symptom कोई भी नहीं है, जब आपको one side abdominal pain हो, नीचे की तरफ आपको किसी भी एक तरफ दर्द होता हो तो अपने डॉक्टर से लाजमें डिसकस करें इसके लावा जब हम inferdility का अपने treatment करवाते हैं, डॉक्टर हमें मुक्तलिफ किसम के test लिखे देते हैं जब हम वो करवाते हैं तब उसमें हैं सामने आता है कि हमें fellow purity block page का problem है इसके अलावा friends जो causes हैं वो है अगर आपको कोई पुरानी कोई पिछली past abdominal surgery होई हो वो fibroids का problem है या पर sexually transmitted disease है endometriosis है आपका c-section हुआ है या pelvic inflammatory disease है या फिर आपकी past ectopic pregnancy है कोई ऐसा कोई तो फिर आपको जो है यह problem हो सकती है कि आपके fallopian tube blockage का problem हो सकता है इसको easily किस तरह से सही कर सकते हैं जैसा आपको इस सब्सक्राइब में नजार आ रहा है आपको करना है कि के caster oil जो के बहुत ही अच्छा oil है आपके बालों के लिए आपकी skin के लिए और infidelity के लिए तो बहुत ही अच्छा है आपको करना ही है कि caster oil किसी भी shops आपको easily available है कुछ में मिंट भी शामिल होता है आपको प्रेशन होने की जरूरत नहीं आप मिंट फाला भी ले सकते हैं मिंट फाला पके लिए लिए आप उसको अपने अब्डॉमन पे और नीचे की तरफ अच्छी तरह से रब कीजिए रब हलके हाथ से करना है रब ना भी करें तो नो प्रॉब्लम आप इसली लगा लें उसके इलावा तॉलिया लीजिए उसके उ कमर की तरफ का आप उसको एजली रैप कर लें और बहतर है कि कमर की नीचे तक ही लगा लें या कोई कुशन वगारा रख लें तो जादा अच्छा है उसके बादी जो वाटर बॉटल आपको तस्वीर में दिखाए थी हॉट बॉटल इसको आप अपने अब्डॉमन के पर हलका गरम पानी लेना है जाता तेस नहीं लेना यह आपको एक से दो महीने कंडा है उसके बाद अगर आप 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 जाएंगी रॉक्टर से डिसकस करेंगी अपना जो टेस्ट कर भाएंगे आपको पता चलेगा कि जो फैलोपीन ट्यू ब्लॉकेश था उसमें बहुत फरक इसके अलावा फैंट्स जो मैंने लोगों को करते हुए देखा है वह आसान तरीके से यह भी कर सकते हैं कि कैश्रो आइल लेजिए उसको अपने पेट पे हलका सा रब कीजिए और नीचे पीछे की तरफ भी आप कमर की तरफ भी रब कर सकते हैं उसके बाद गरम तॉलिया तॉलिया को आप गरम पानी में हलका सा वैट कर लें इसको निचोड़न अची तरह आप अपने पेट पर पेट और कमर के पीछे हिसे में बैल्ट लाइक उसको बाद लें और आप इस तरह से भी कर सकते हैं इसके लावा जरूरी नहीं है कि आप इसको पुश करें या दबा आप इसको छोड़ भी दें तो भी नो प्रॉबलम इसके लावा आप सिर्कुलर मोशन में भी आप इसको कर सकते हैं मसाज तरह इंफरडिलीटी का आपको ठीट हो इसके लावा इफ्रेंट गिफरेंट तरीके हैं आप आद रखा कहबा पी सकते हैं वैटेमिन C जादा और योगा भी आप ठ्राइ कर सकते हैं फेलो पेंट यू ब्लॉग को अपने अनब्लॉक करने के लिए वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो शेयर कीजिएगा लाइक कीजिएगा जजागल्लाइब